जिन्देगी में सबसे फेवरेट चीज क्या हुई है अभी तक जो आप को कि या यह तो मैं सोचता पर नहीं था यह मिल गई बीबी बीबी फैमली में क्यों शादी नहीं किसे ने कुड़ी नहीं देती उससे प्यार बहुत करती हो आप अपनी बेगम से डरते बोत है सारी डर देने इकबाल के इक शहीन मजूद हैं खान है आप यूसफ जई पंजाबी हैं जी हमारे से दिन से गप्शप लगाते है असलाम लेकूम वालिबी इसलाम लेकॉरी प्शावियो जितना आपका करव हैं चो आब तक जो आपको के यार इह तो मैं सोचता भाने था यह मिल गई लव मैरीज होई थी है एर्रेंज मैरीज आपकी अरेंज हुए थी मैरीज स़य आपकी अधा के घर नकिकर इине कियो इस तो आपकी बेगम है उनकी एक अच्छाई बतानी है, आपने एक छोटी सी बुराई हुदानी है जो आपको देल करता है कि यह भी नहीं हो तो बड़ा सही हो जाए अच्छाई ही बताऊ हूँ मुझसे प्यार बहुत करती हूँ और छोटी सी बुरी आदत तुनकी वो भी यही है जादा प्यार करते हैं सारी डर्देने जतने शादी शुदा मर्द होते हैं वो अपनी बेगमाद से डर्दे वह बहुत को उसकी जो चान है शादी जब उसकी होती है तो पांच सो बंदा उसकी ब्रादे लेने जाता है और वो शेरनी उदर से केली आती है वो शेरनी उदर से केली आती है तो बन्दा कौन मैं डरे उसे जो लोग उस शेरनी को काबू में करके रखते हैं काबू में इना सेंस के ड्रा के मारते हैं उसको काम जादा सादा करवाते हैं मतलब उसको कर दें कि यार हम एक नोकर ही ले किया हैं तो उन मर्द हसरात को क्या कहेंगा नी नी ये घलत बात है ये तो मर्दों माली बात ही नहीं है और अपनी पेगं को आप कितने की महीने में शौपिंग करवाद है ये ना पूछो ने करांदे यहां न बूच्छो पांच हजार-दस हजार की शॉपिंग यहीं को जाती है तो जब वो कभी नराज हो जाती है मेनाते कैसे है पिर वो लिचाक प्र टॉपिंग टबल कर दो एक्सपेंस कुछ सुनाएंगा अपको अच्छा से शीर सुनाएंगा अच्छा से सुनान को इपको यह ए…" भी सेड़ाइन्हें पिजह बेस्वारे इसे गान करती हैं और साथ किसी अंकल करते हों पहले ज्यादा बताते हूंगे उसकी कम पाकिस्तानी अवाम पाकिस्तान जिन्दावार कौन जीते हैं यह मुझे क्रिकरट का शोग नहीं है यह लगा जिए लगा लड़का यही कहता लेकिन जब उसकी शादियों जाते वह भी सेम वैसे हो लड़का कौन सा उसके पास जी आफनी होती है आपके पास है और वह पगली हमारे गर्चा का कहने लगी एंटी टाडम उंडा मिटी खा रहे हैं यह उन लड़कियों के लिए जो बच्चों को नदान समझ प्यारती है बहुत बड़ा दोखा मिला है लड़की से यह लड़की से मिलता है खुसरे कोंसा दोखा देते हैं इकबाल के और शहीन मजूद है क्या करते हैं मैं एस पेर पार्स की शोप है तो गारियों के स्पेर पार्स ने एसी के स्पेर पार्स है थंडे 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 लोगों को करने के सही हो गया तो कब से यह काम कर रहे हैं तो आपकी एज तो मुझे बहुत कम लग रही हैं जी मैं बहुत कम एज में काम चुरू पढ़ाई में दिन नहीं था जिसका पढ़ाई में दिल नहीं तो इसका देल ऊता ही मैं वारा-गर्दी करूं वारा गर्दी करूं तो यहीं बच्चों उनको यही बास समझाना है कि बच्चों जो हम लोग पढ़ाई नहीं करते हैं तो कोशिश करो उनके लिए कुछ उनके लिए बनो और उनको कुछ अपने अपने उनके कंदग उपर बोज ना बनो उनको बलकि इतना कुछ करके दो कि वह को किसी के आगए यह कह सकते कि बेटा म हप हैं पाकिस्तिन में यही चीज हो रही हैं पाकिस्तान में बेसिकले काफी मौलिक में niez चीज़ रही है कि ख़ुदeee अपने टोस्ट कर ने सोचाऊ पिर अपनि लिए सोचो चैना आप अपने लिए सोचना शुरू हो जोगे ना तब आपकी जिंदगी आगे वाली लाइफ पूरी होगी होगी है अपनी बेगमों के बारे में सोचते हैं ऐसी ही है बहुत यह बेसिकली ना जो हमारे मर्द जराते हैं जो हमारे इस टाम शादी शिदा लोग है वह यहीं सोचत और एक के पास होती है ऐसा शोग रखते हैं यह सब की अपनी सोच है लेकिन मैं ऐसा सोचने रखता है आपको वैसे कैसी लड़की चाहिए लड़की जैसी भी हो बस माबाब की इजद करने वाली हो घर संबालने वाली हो यह जुरत नहीं है को खूब सूरो तो या कोई अच अची हो माबाब की जदत करने वाली होगे लड़कों को चाहिए कि भई घर संबाल सके माबाब की भी हिदमत कर सके घर को साफ सुतरा रखे कभी किसी ने अपनी काम वाली से शादी क्यों नहीं की काम वाली होगी मारी तो फिर ही शादी करेंगे हम तो खूद बेखां मेरे जो पसका काम वल्यों नहीं है यह तक यह सही है अच्छा इसके लावा कोई टेलेंड के गाना कोई शाहिडी कोई शाहिरी आप्थ रहा हूं वह मारी गली से घुजर रही थी मैडम अरशाद किया कि हमारी गली ते गुजर रही थी कि हमने भी उसके पैरों की खाक उठा कर समाई नहीं और वो पगली हमारे गर्चा के कहने लगी एंटी टाडामूडा मिटी खा रहे हैं यह किसके लिए था यह उन लड़कियों के लिए जो बच्चों को नदान समझ बैड़ती है बच्चे खुद को नदान समझते हैं लड़किया निए लड़किया समझ बैड़ती है जी ऐसे पेचाना ही नहीं वह हांक चूमरात ला उसे जाके शिकाइते हैं यह मिटी खा रहे है पता निसमें बच्छपना भी भी है और शेर आते हैं नहीं बस यह शेर बहुत है लेकिन जब जवानी मेरा जनाजा उठाया जाएगा मस्जिदों मेरे नाम का इलान दिलवाया जाएगा उठाई जाएगी मियत मेरे घर के दर्वाजे से छुड़ाया जाएगा दामन मेरे माँ के मेरे हातों से तो वह पगली के गागर से जब गुजरेगा मेरा जनाजा वो देखे तो रो पड़ेगी जब मेरी मियत उसके आगे से गुजर जाएगी तो मेरी मां का आचल मेरे हातों सो छूट जाएगा मैं रोता था उसके लिए तो वो समझ ना पाई इस बात को अग्यों सोगे इतना डैप्थ वाला ये शेर बोल रहे थे ना ये ब्रोकिन आट है कुछ भी बोल देता है लेकिन बहुत बहुत बड़ा दोखा मिले लड़की से मिलता है खुस्रे कौन सा दोखा देते हैं लड़के नी दोखा है तो साल के बाद आपके साथ नहीं क्षानी ना के प्यार प्यार को इज्जत को किसी चीज़ को नहीं करती। पैसे आपके पास तो सब कुछ है और यह बाद हकीकत है झाल झाल